इंडियन प्रीमियल लीग यानि IPL 2021 के बचे हुए मुकाबले अब सितंबर में UAE में होंगे BCCI के विशेस पैटक में ये बड़ा फैसला लिया गया है अब IPL से जुड़ी एक और बड़ी खुशखबरी सामने आ रही है रिपोर्ट्स की माने तो IPL के बचे हुए 31 मैच खाली स्टेडियम में नहीं होंगे UAE के स्टेडियम में 50 फीज़ी फैंस को एंट्री की इजाज़त दी जाएगी बस उसके लिए एक शर्त को पूरा करना होगा दरसल क्रिकबच की रिपोर्ट के मताबिक UAE किर्केट बोर्ड के अधिकारी ने बताया UAE में IPL मैच फैंस के बीच आयोजित हो सकते हैं मतलब स्टेडियम में 50 फीज़ी लोगों को जाने की इजाज़त मिल सकती है BCCI को भी इसमें कोई हर्ज नहीं होगा UAE के नियम के मताबिक जिन फैंस को कोरोना वाइरस की वैक्सीन लग चुकी है वो ही स्टेडियम में जाकर IPL मैच का लुटफ फिल ले सकेंगे बता दें BCCI के अधिकारी इस वक्त दुबई में है और वो ECB और UAE के साथ IPL को लेकर कई एहम मुद्दों पर चर्चा कर रहे है BCCI सचिप जैशा, कोशाध्यक्ष अरुन सिंग धूमल, उपाध्यक्ष राजीब शुकला और सयुक्त सचिप जैश जोर्ज सूमबार को दुबई पहुँचे BCCI के यह अधिकारी IPL आयोजन सम्मंदित मुद्दों पर अधिकारिक बातचीत करने पहुँचे हैं इसमें मुख्य मुद्दा होटलों का किराया है क्योंकि दुबई एक्स्पो की वजह से वहां होटलों के दाम काफी ज्यादा बड़े हुए हो सकते हैं आपको बता दे पिछले साल भी कोरोना वाइरस की वजह से IPL भारत में आयोजित नहीं हो पाया था इस वजह से अबू धाबी, शार जाह और दुबई में IPL मैच आयोजित किये गए थे हाला कि उस तोरान मैच खाली स्टेडियम में हुए थे लेकिन इस बार पचास विजदी शम्ता के साथ स्टेडियम में लोग आ सकते हैं इससे IPL मकावलों को टीवी पर देखने के साथ साथ स्टेडियम में देखने वाले दर्शक भी खुश होंगे IPL 2020 के दोबारा शुरू होने की तारीख अब तक नहीं आई है वैसे खबरों के मताबिक 29 सितंबर से इसका आगाज हो सकता है BCCI और Emirates क्रिकेट बोर्ड के बीच होने वाली बैठक के बाद इसका पूरा शेडूल जल्द जारी किया जा सकता है दोस्तो इसी तरह की और किरकेट न्यूस के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर नोटिफिकेशन बैल में आल सलेक्ट करना ना भूलें